Welcome back student in our English class. आज मैं आपको कराने जा रही हूँ आई और मी। आई का मतलब क्या होता है? मैं। और मी, मी का मतलब भी मैं होता है, बट इसका यूज़ हम अलग-अलग जगह में अलग तरीके से करते हैं। जैसे मुझे भी हो सकता है, मेरे लिए भी हो सकता है, मुझसे भी हो सकता है। तो आज हम इसका यूज़ करना जानते हैं। उसके बाद मैं आपको इसकी एक वर्कशीट दूंगी, वो आप अपनी नोटबुक में करेंगे। और ये सब चीज़ें जो मैंने यहाँ पे लिखी है आई, मी, ये भी क्या करेंगे, अपनी नोटबुक में लिखेंगे। Let's start with examples. हम एग्जाम्पल के साथ शुरू करते हैं। I am a girl, तो यहाँ देख सकते हैं क्या है, I. I as a use हुआ है किसके लिए, गर्ल के लिए। ही लाइक्स मी, तो यहाँ पे क्या है, ही लाइक्स मी, वह मुझे पसंद करता है। तो यहाँ पे मी, मुझे। She is waiting for me, तो कौन, वह मेरा इंतज़ार कर रही है। तो यहाँ पे मी कैसे यूज़ हुआ है, मेरा। I want this book, तो मुझे ये बुक चाहिए। तो आई, मैं भी हो सकता है और मुझे भी। तो ये आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में लिखने हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको वर्कशीट डिस्कस कर रही हूँ, वो भी आपको अपनी नोटबुक में करना है। ये देखिए यहाँ पे ये आपकी वर्कशीट है। Fill in the blanks with I और मी। आई और मी के साथ क्या करना है आपको, fill in the blanks fill करते हैं। First, dash thing grammar is very interesting. तो क्या आएगा यहाँ पे, I. I think grammar is very interesting. Saumya made a card for me on my birthday. तो क्या आएगा यहाँ पे, मी। ठीक है, तो ये आपको खुद करने हैं और अच्छे से ध्यान से करेंगे तो आपको सब समझ आएंगे। और क्या यूज़ करना है, सिर्फ आई और मी यूज़ करना है। Bye bye student, have a great day.